आइए शुरुआत करते हैं आज के विषय की कि सिंह राशि वालों के लिए गुरु जो नीच के होने जा रहे हैं उनका ये राशि परिवर्तन कैसा रहने वाला है। बृहस्पति धनु राशि से निकलकर मकर राशि के अंदर एंट्री करेंगे। यहाँ पर आपकी राशि से पंचम स्थान में चल रहे थे अब तक बृहस्पति राहु केतु एक्सेस में, लेकिन अब ये बृहस्पति राहु केतु एक्सेस से निकल जाएंगे और ये अपनी स्वग्रही राशि से एंट्री करेंगे नीच राशि की तरफ। यानी ग्रह पहले पावरफुल अवस्था में था, लेकिन अब उसकी अवस्था पावरफुल नहीं रहेगी, क्योंकि एक ग्रह अपनी राशि में हो तो अच्छा है, उच्च का हो तो अच्छा है, लेकिन वो नीच हो रहा है। अच्छी बात यह है कि शनि का सहयोग उसको मिल रहा है। शनि कौन है? अपनी ही राशि में बैठा हुआ एक ग्रह, उसकी राशि में आया बृहस्पति, तो शनि करेंगे बृहस्पति का नीच भंग राजयोग। अब नीच भंग राजयोग की कैटेगरी यहाँ ये कहती है कि जो ग्रह पहले नीच है, फिर भंग है, फिर राजयोग है। यानी लग्न से छठे में कोई भी ग्रह आए, छठा यानी संघर्ष, बिन संघर्ष के नहीं दूंगा, बिना संघर्ष के कुछ भी नहीं मिलेगा, कुछ भी इजी गोइंग नहीं होगा। तो पहली बात तो आप ये समझ लीजिए कि आपकी राशि से छठे घर में जब बृहस्पति और शनि का ये योग बन रहा है तो शनि ही यहाँ सब कुछ है, क्योंकि एक तो ग्रह अपनी राशि में है शनि, बृहस्पति वहाँ नीच के हैं, वो शनि के घर में नीच के हैं। इसका मतलब आप अगर किसी शत्रु के घर में जाके बैठ जाएंगे तो आप वहाँ नीच का महसूस करेंगे। अब अच्छी बात यह है कि वो शत्रु अगर बलवान है, उसकी शरण में पड़े रहो तो वह आपको खाने पीने को भी देता रहेगा, आपको कुछ कहेगा नहीं, थोड़ी बहुत परेशान तो वो करेगा, क्योंकि एक तो आप उसके घर में हैं, नीच के हैं, आपकी तो वहाँ चलेगी नहीं। तो ग्रह की चलेगी किसकी? शनि की। शनि नीच भंग कर रहे हैं, स्ट्रगल के साथ बृहस्पति को अपने परिणाम मिलेंगे। और गुरु शनि जब किसी भी कुंडली में गोचरवश या एक साथ आ जाते हैं तो वो अपने फल देते हैं, क्योंकि बृहस्पति ब्लेसिंग्स का काम करते हैं, शनि कर्म प्रधान है। अब यहाँ बृहस्पति और शनि आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस को एक्टिवेट कर रहे हैं और यहाँ से बैठकर ये दोनों ग्रह दृष्टि देते हैं एक साथ ट्वेल्थ हाउस को, यानी व्यक्ति संघर्षों के साथ सफलता हासिल करेगा। पहली बात, शत्रुओं को परास्त करेगा, दूर स्थान के लोगों से जुड़कर, दूर की यात्राएं करके, हवाई यात्राएं करके, स्थान परिवर्तन करके जीवन में लाभ प्राप्त करेगा। तो ये तो था गुरु शनि का एक योग। अब बात करते हैं बृहस्पति की। आपकी राशि से पंचम का जो मालिक बृहस्पति है, आपकी राशि से छठे में हुआ नीच। संतान के साथ संबंधों में खराबी, एवं संतान प्राप्ति में बाधा, संतान को कष्ट, गर्भपात से संबंधित स्थितियां, आप संतान के लिए ट्राई कर रहे हैं लेकिन संतान नहीं हो रही है, ऐसी स्थितियां यहाँ ये ग्रह दर्शित कर रहा है। क्योंकि एक तो ये संतान का कारक है, एक आपकी राशि से पंचम है तो संतान का स्वामी भी है, यानी सब कुछ बृहस्पति है। वो छठे में जब नीच का होता है तो संतान से संबंधित तकलीफ आती हैं, चाहे वो संतान है तो उसके साथ वैचारिक मतभेदता, संतान के स्वास्थ्य में प्रॉब्लम होना, संतान के साथ वैचारिक एक तरीके से मैं मतभेद ज़्यादा कहूँगा वो भी दिखती है। आप एजुकेशन को लेके चल रहे हैं, एजुकेशन स्ट्रगल भरी हो जाएगी, क्योंकि राशि से पंचम एजुकेशन भी कहलाता है। अब यही ग्रह जब राशि से छठा हो तो छठा घर संघर्ष। किसी भी चीज को लेके चलो, जैसे बृहस्पति पांच जगहों के मुख्य कारक होते हैं, दूसरा, पांचवा, नौवा, दसवां, ग्यारहवा। सोर्स इनकम क्या है? दूसरा घर धन का है, धन कमाने में संघर्ष, एजुकेशन में संघर्ष, संतान प्राप्ति में संघर्ष। भाग्य से दशम में है, यानी भाग्य में बनाने में बाधाएं तो हैं लेकिन सक्सेसफुल रहेंगे। कर्म से भाग्य है, यानी आप कर्म करेंगे, स्ट्रगल करेंगे तो उससे आपका भाग्य जागृत होगा। लाभेश भी है ना, देखिए आप लाभ और धन, दो ग्रह लाभ और धन देने वाले दोनों नीच के होके बैठे हुए हैं छठे घर में, यानी सोर्स ऑफ इनकम का तो वादा हुआ, लेकिन वो सोर्स ऑफ इनकम कठिनाई और परेशानी के साथ होगी, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। तो ये आप अच्छी तरीके से जान लीजिए कि ग्रह शनि पूरी तरीके से मजबूत हैं, आपको हिम्मत देगा, साहस देगा, संघर्ष करने की क्षमताएं देगा, टूर ट्रैवलिंग्स कराएगा, ये अपने आप में बहुत अच्छा है। लेकिन जब बृहस्पति का खास तौर पे धन का मुख्य कारक ग्रह जब नीच का हो जाता है तो प्रॉब्लम्स तो देगा। ये बृहस्पति अपनी पंचम दृष्टि से आपके प्रोफेशन के हाउस को देखेगा, कर्म में वृद्धि करेगा, मेहनत कराएगा, अच्छे और बुरे दोनों प्रकार के लोगों की संगत दिलाएगा। वहां से आपको बचना होगा कि मुझे खराब संगत में नहीं जाना है, खराब खान पान में नहीं जाना है। पब्लिक इमेज का भी ध्यान रखना है, अपनी समझदारी और विवेक का भी ध्यान रखना है कि मैं क्या करने जा रहा हूँ, क्या ये मेरे लिए सही है, क्या ये मेरी गलत है, इससे मेरी सामाजिक स्थिति पे तो फर्क नहीं पड़ेगा। क्योंकि जब बृहस्पति जैसा ग्रह नीच होता है तो कहीं ना कहीं विवेक को शून्य कर देता है। तो आप ये नहीं देखते हैं कि मैं कहाँ किसके सामने क्या कर रहा हूँ, तो उसका थोड़ा मान मर्यादा का ध्यान रखें। जब बृहस्पति आपके इस कर्म भाव को दृष्टि दे तो कर्म का फल मिलता है, मेहनत का फल मिलता है, बड़े बड़े लोगों के साथ मिलकर आप मीटिंग्स करेंगे, उससे आपको फायदा मिल जाएगा, यानी आपके एफर्ट्स फायदेमंद रहेंगे। यही बृहस्पति देख रहा है द्वादश को, टूर से, ट्रैवलिंग से, विदेश यात्राओं से लाभ मिलेगा, दूर स्थानों से लाभ मिलेगा। थोड़ा बहुत धन का खर्च भी लगातार लगा रहेगा, सोर्स ऑफ इनकम के ऊपर लगातार खर्च लगे रहेंगे, लेकिन बृहस्पति की दृष्टि आपके धन भाव पर भी है, इसका मतलब सोर्स ऑफ इनकम आएगी, बोलचाल से आएगी, वाणी से आएगी, कुटुंब से आएगी। आप लोगों को इम्प्रेस करके अपना धन कमाने में पूर्ण तरीके से सक्षम रहेंगे। तो ये बृहस्पति की पोजीशन, इस बृहस्पति का ट्रांजिट, शनि के साथ स्थिति, दृष्टि, कारक, इन सब के क्या फल होने हैं वो सिंह राशि के बारे में मैंने आपको बताया। ये एक अच्छी पोजीशन है, इसको मैं कोई खराब पोजीशन नहीं कहता। सिंह वालों के लिए ये स्थिति अपने आप में बहुत बेहतर है। मेरे हिसाब से ये ग्रह जब छठे में आया है तो सिर्फ संघर्ष कराएगा, लेकिन संघर्ष जब तक नहीं करोगे तब तक मज़ा नहीं आएगा। और संघर्ष का जब आपको फल मिलेगा तब आपको खुद लगेगा कि हाँ, मैंने जीवन में कुछ अचीव किया है। तो ये था सिंह राशि वालों के लिए नीच के बृहस्पति का छठे घर में गोचर किस प्रकार के परिणाम देने जा रहा है, उसके बारे में मैंने यहाँ आपसे चर्चा की है। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। नमस्कार।